मसल केंटेन इस मसल केंटेन इस डिफरेंट तिंग अब देख हमने क्या का पढ़ाई उसी को मैं रिपीट करूंगा किमिकली अगर हम बात करेंगे किमिकली अमसल केंटेन फॉस्ट स्यावंटी फाइव पर्सेंट वाट मसल में किमिकली क्या होता है 75 पर्सेंट वाटर होता है how much 75 पर्सेंट वाटर second understand करने के लिए मैं डिफरेंट मारकर्स यूज़ कर रहा हूँ 75 पर्सेंट जो होता है वाटर होता है 20 पर्सेंट प्रोटीन how much 20 पर्सेंट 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 प्रोटीन and third 5 पर्सेंट अधर अर्गनिक सबस्टंस third 5 पर्सेंट अधर अर्गनिक 5 खर्सेंट पिर्सेैंट इसमें इसकी बात कर रहा हूं मैं फिस्स्ट प्रोटीन सेकंड हैट्स थर्ड कार्ब हरेट ठीक इस अधर और्गिनिक सबस्टन्स में एक फैट प्रोटीन है फैट से कार्बॉइड्रेट है फूर्थ नेट्रोजीनस एक्स्ट्रा एक्टिवीज फूर्थ फूर्थ जो है नेट्रोजीनस है इक्स्ट्रा एक्टिवीज चोथा यह अधर औरगनिक 감사 5%, rien जो इस सर्फोप्लाजम में पाई जाते हैं केमिकली की बाथ करेंगे नेट्रोजीनस एक्स्ट्रा एक्टिवीज नेट्रोजीनस एक्स्ट्रा एक्टिवीज इस में से लाइक urea and cretine urea and cretine fourth, fifth protein is other organic substance protein, phytos, carbohydrate nitrogenous extractivis nitrogenous extractivis cretine and urea or fifth non-netrogenous extractivis fifth, non non-netrogenous extractivis like lactic acid byproduct johota non-netrogenous extractivis me kya hota hai इसका जो like lactic acid है और fifth फिप्त तास्वारी sixth pigment इसमें pigment पाये जाता है pigment का क्या क्या हम रहता है it gives coloration to the coloration to muscle muscle को इसी pigment की हलफ से color मिलता है जब contraction होती है जहाँ पर muscle contract होती है तो वहाँ पर muscle red दिखने लगता है तो myoglobin का भी यहाँ पर रोल रहता है वो color देने में तो इसी pigment यह pigment जो है यह यहाँ पर क्या होता है जब contraction होती है तो coloration muscle को मिलती है जहाँ पर जएदा contraction होगी ओवेसली वहाँ muscle red होगी वहाँ क्या muscle होगी red होगी और जहाँ पर contraction बहुत ही कम होती है muscle में उस muscle का color पेल color होता है तो यह pigment भी chemically muscles में पाए जाता है और क्या होता है और enzymes भी पाए जाते हैं 6th 7th enzymes भी पाए जाते हैं और 8th organic salts यह सारे चीज़े जो muscle में पाए जाते हैं तो these all these things all these elements all these aspects which plays very crucial role in contraction in the process of the contraction of the muscle muscle contraction में इनका बहुत ही एहम रोल रहता है इन सभी चीज़ों का अहम रोल रहता है like water का protein का other organic substances का phyat का carbodate का metrogenous extra activities का non-netrogenous extra activities का pigments का enzymes का organic salts का तो इस सभी चीज़ों का क्या रोल रहता है यहां पे बहुत ही crucial role रहता है यहां पे